पैसा है तभी सब कुछ है, पैसा नहीं है तो कुछ नहीं है। कंपनी का management best, product best, price best. पहली बार Amulya Herbs के माध्यम से मेरे घर में कार आया, उस दिन खुशी का ठिकाना नहीं था सर। और मज़ेदार बात यह है कि ऑर्गेनाइजेशन पूरी तरीके से सपोर्ट में है, क्योंकि हमारे टीम के कई लोग आज देख रहे हैं और उनके भी सपने पूरे करने हैं तो सर। और मैं कहूँगा कि ये हमारे लिए डॉक्टर एंड कॉल ज़बरदस्त है सर, रामबाण है।
जय हिंद साथियों, मैं आज के इस एपिसोड में आपका स्वागत करता हूँ और आज के इस एपिसोड में हम directselling को लेकर बहुत सी चर्चाएँ करेंगे एक अपने उभरते हुए और एक होनहार लीडर के साथ। वो कहते हैं ना कि लीडर पैदा नहीं होते, लीडर अपनी मेहनत और लगन से बनते हैं। और ख़ासकर अगर मैं directselling की बात करूँ, यहाँ पे बहुत से लीडरों के बारे में हम जानते हैं सोशल मीडिया के माध्यम से, लेकिन आज भी ऐसे बहुत से लीडर हैं जिन्होंने अपनी मेहनत और लगन से धीरे-धीरे बुलंदियों को छूना शुरू करा और न केवल खुद बल्कि अपने साथ बहुत से लोगों को ऊंचाई पर लेकर गए। और उनमें से एक नाम है मिस्टर धर्मवीर जी का, जो नवादा बिहार से Amulya Herbs के डायमंड डायरेक्टर हैं, जिन्होंने एक बहुत साधारण से बैकग्राउंड से निकलकर आज एक मुकाम को छुआ है और आज हमें मौका मिला है उनके साथ बातचीत करने का। तो मैं उनका स्वागत करता हूं। नमस्कार धर्मवीर जी, आपका बहुत बहुत स्वागत है।
नमस्कार सर, thank you, thank you sir कि आपने जो है मुझे एक मौका दिया। इसके लिए सर मैं आपको तहे दिल से धन्यवाद करना चाहूँगा सर कि एक मौका आपने दिया।
मैं चाहता हूं कि इस एपिसोड के माध्यम से ऐसे लाखों हमारे साथी जो इस इंडस्ट्री में हैं या इस इंडस्ट्री के प्रति निचेष्टा रखते हैं, इस इंडस्ट्री में आना चाहते हैं, उन सब का आपके अनुभव से उन सब का लाभ हो। तो बैकग्राउंड के बारे में बताएं, आप क्यों इस इंडस्ट्री में आए और क्या आपका इतिहास रहा?
मेरा नाम धर्मवीर कुमार और जन्मस्थली नालंदा से और कर्मस्थली नवादा से। आ, मैं तमाम साथियों का हार्दिक अभिनंदन करता हूं। सर मैं आपको भी बहुत बहुत धन्यवाद करना चाहूँगा कि आज ये मौका दिया मुझे इस चीज़ों को बताने का। मैं एक साधारण फैमिली किसान परिवार से मैं जन्म लिया सर, और एक सपना था मेरा फाइव क्लास में जब मैं पढ़ाई कर रहा था उसी समय मेरे अंदर एक ड्रीम आया था कि मुझे डॉक्टर बनना। लेकिन उस समय तक कि ये मुझे पता नहीं था कि डॉक्टर बनने में क्या खर्च आते हैं।
और संजोग से मैं इंटर पास ही किया था। उसी पीरियड में हमारे पिताजी का लीवर कैंसर हो गया और इलाज कराने के ही पीरियड में उनका देहांत हो गया। तो जो ये तो पहले से मुझे पता भी नहीं था क्या खर्च आते हैं, लेकिन जैसी ये बात मुझे पता चला, मैं डिसीजन मेरा फिर से बैक हो गया और मेरा सपना डॉक्टर बनने का अधूरा रह गया। और तब उसी समय से मेरे अंदर एक जुनून आ गया, क्योंकि पिताजी का इलाज कराने में पैसे का जो खर्च आ रहा था, इससे ये मुझे लगा कि जीवन में पैसा है तभी सब कुछ है, पैसा नहीं है तो कुछ नहीं है। तब से मुझे लगा कि पहले पैसा चाहिए, क्योंकि पैसा जब तक के नहीं होगा तब तक आप एक बेहतर एजुकेशन भी नहीं ले सकते हैं। तो मुझे लगा कि पैसा कमाना चाहिए। तो उसी पीरियड में मेरे पास एक directselling कंपनी आई और उन्हें मैं directselling क्या कहूँ सर, वो जोड़ने वाली कंपनी। और बचपना था तो मुझे समझ में नहीं आता था, तो मैंने जो है ज्वाइन कर गया, क्योंकि नीड हो गया था कि मुझे पैसा कमाना है। दस साल मैंने मेहनत किया, लीडर तो अच्छे मिले, लेकिन ऑर्गेनाइजेशन में जो रियलिटी जो चाहिए, वास्तविकता जो चाहिए, कथनी कुछ और था, करनी कुछ और, जो सच्चाई चीज़ होनी चाहिए वो रियल में था नहीं। तो मैं दस साल जब तक की समझदारी आया तब तक के मेरा दस साल बीत चुका था। और जैसे ये पता चला कि ये परफेक्ट प्लेटफॉर्म नहीं है, मैं वहाँ से क्विट कर गया। और मैंने डिसाइड कर लिया जीवन में सब कुछ करूँगा, directselling नहीं करूँगा। लेकिन थैंक्स करना चाहेंगे सर मैं Amulya Herbs ऑर्गेनाइजेशन को, और सबसे बड़ी बात सर मैं अपने अप्लायंस मिस्टर सुनील सर को, जिनको मैं चाहूँगा कि दिल से धन्यवाद दूँ, क्योंकि उन्होंने ये अपॉर्चुनिटी दिया। और जब मैं आपसे मिला तो मुझे लगा कि नहीं, यहाँ से करियर फिर से बनाया जाए। 2012 से लेकर के 19 तक का जो मेरा सफ़र रहा वो पूरी तरीके से प्रैक्टिस लाइन में, आज भी प्रैक्टिस में हूँ, लेकिन वो था एलोपैथ। और वहाँ से उसी पीरियड में मेरे पास जब Amulya Herbs आया, तो Amulya Herbs जब आया तो मुझे लगा कि, क्योंकि बहुत सारी कंपनियाँ आ रही थी, तो मुझे लगा कि अच्छा उसी में से एक कंपनी ये भी है, तो मैं इसे हल्के में लिया। लगातार तीन महीना तक बुक इसका था सर, तो मैं उलटता था और देखता था और रख देता था। और तीन महीने के बाद मुझे ऑफ़र मिला कि एक बार चलिए आप कंपनी देख लीजिए, अगर संतुष्टि मिले तो आप करें, नहीं तो नहीं करें। अक्सर हाँ लीडर लोग क्या करते हैं, एक टारगेट देते हैं कि कंपनी जाने आने का खर्च आपको करना होगा, खाना पिलाना सब कुछ आपको करना होगा। लेकिन मैंने डिसाइड किया कि मैंने उनको बोला सर कोई बात नहीं, सब कुछ करेंगे, पैसा मत खर्च करें मेरे ऊपर, लेकिन मैं जाऊंगा एक बार, लेकिन ये आप मुझे कमिटमेंट करके ले चले कि ज्वाइन तो नहीं करना पड़ेगा। तो मैंने बोला, तो उन्होंने बोला बिल्कुल नहीं करना पड़ेगा सर। जब मैं आपसे मिला सर तो मुझे लगा कि नहीं, कंपनी का management best, product best, price best, सारा जब चीज़ लगा तब मुझे लगा कि एक बार ट्रस्ट किया जा सकता, एक बार ट्राई करने में क्या दिक्कत है। जब 10 साल वहाँ मैंने दिया तो 6 मंथ यहाँ पे देता हूँ। और उधर से जब मिला सर, मैं निकला यहाँ से, निकलने के बाद मैं दूसरा दिन से मैंने काम स्टार्ट किया। एक हमारे साथी क्लिक थे साथ में, जो कि आज भी हमारे साथ कदम से कदम मिला के चल रहे हैं। फिर लगातार काम करने के ही पीरियड में, क्योंकि हमारा बीच में सर्वाइकल हो गया, मैं बैग लेकर के फील्ड में जब बाइक से निकल रहा था तो, और पेन जब हो रहा था तो मैंने सर को बोला कि सर गर्दन में पेन हो रहा, बहुत दिक्कत हो रहा। तो सर ने बोला कि लगता है ऊपर वाला कुछ आपसे कुछ अलग चाह रहा, और बोला धर्मवीर जी आप कार लो। और मैं सत्य बताऊं सर, मेरे परिवार में पहली कार आई, जो कि मैं ये सपना 2001 में देखा था, 10 साल सपना देखा, वो साकार नहीं हुआ। पहली बार Amulya Herbs के माध्यम से मेरे घर में कार आया। उस दिन खुशी का ठिकाना नहीं था सर, क्योंकि वो मेरा पहला ड्रीम कंप्लीट हुआ। दूसरा, बच्चे के पढ़ाई को लेकर के मैं सीरियस रहता था, बेहतर एजुकेशन देने के लिए इसकी, क्योंकि बच्चे को मेरा टारगेट ये था कि मैं डॉक्टर नहीं बन पाया तो बच्चे को कम से कम एमबीबीएस कराऊं। मैंने 2 साल पटना में जो है पढ़ाया ड्यू टू Amulya Herbs की वजह से। पहले बीएससी नर्सिंग, जो कि आज आईजीएमएस से वो क्लास कर रही है, सेकेंड ईयर की स्टूडेंट आज की डेट में है। और मज़ेदार बात यह है कि ऑर्गेनाइजेशन पूरी तरीके से सपोर्ट में है। आपका प्यार और सर का प्यार और हमारी पूरी टीम की वजह से कभी तब से जो है फाइनेंशियली प्रॉब्लम कभी नहीं आया सर। और आज नॉन स्टॉपेज यहाँ पे अमूल्या में हर लक्ष्य को पूरा करता जा रहा हूँ।
बहुत बढ़िया Dharamvir जी, आपने मेहनत करी है और एक लगातार कंसिस्टेंट वे में आपका लेवल अचीव होता है।
फैमिली का मेरा सपोर्ट हमेशा रहा, हर सिचुएशन में रहा। अमूल्या इज़ द बेस्ट, बाकी कुछ नहीं।
तो आपको क्या लगता है, हो गया जहाँ तक पहुँचना चाहते थे या अभी कुछ और बाकी है?
नहीं सर, मैं यहाँ से उठा सर, यहाँ पे बस थोड़ा सा फाइनेंशियल स्थिति बेस्ट हुआ है, बच्चे को एजुकेशन दिला रहा हूँ, लेकिन अब तो रियल कहानी शुरू अब होती है सर, क्योंकि हमारे टीम के कई लोग आज देख रहे हैं और उनके भी सपने पूरे करने हैं और हमारी भी बहुत बड़ी ड्रीम है सर, वो सारे ड्रीम को यहाँ से एक एक करके पूरे करने हैं।
आपने वाकई directselling के अंदर एक मुकाम बनाया है सर, और ऐसा भी मुझे लग रहा है कि जिस पोजीशन पर आप हैं, आपसे बहुत से लोग प्रेरणा ले सकते हैं, क्योंकि ज़्यादातर लोग इस इंडस्ट्री में बहुत साधारण बैकग्राउंड से आते हैं और सपने बड़े होते हैं। तो उन लोगों के लिए जो साधारण बैकग्राउंड से हैं लेकिन बहुत बड़े सपने हैं, उनके लिए आपका क्या मैसेज है, क्या उनको करना चाहिए अपने सपनों को पूरा?
उनके लिए मेरा जहाँ तक के मानना है सर, लोगों को जो ड्रीम दिए जाते हैं सर कि सिक्स मंथ में बी एम डब्ल्यू, साल भर में जो है ये फ्लाइट, कई तरीके बड़े बड़े सपने दिखा दिए जाते हैं, लेकिन वो इसको रीड करने का प्रयास नहीं कर पाते हैं कि वो जो कार आते हैं बी एम डब्ल्यू, उसकी कीमत क्या होती है और वो कीमत क्या होती है और उसके लिए हमें बिजनेस टर्नओवर क्या देना होता है, ये अनुभव नहीं हो पाता है। उसके लिए क्या वर्क करने होंगे ये चीज़ का वो नॉलेज नहीं ले पाते हैं। नतीजा क्या होता है कि वो उत्साह में सिर्फ छः महीना वर्क करते हैं और पता चलता है वो पाँच हज़ार रुपये अभी महीना नहीं कमाते हैं, तो रिटर्न बैक हो जाते हैं और कहते हैं सिस्टम ख़राब है। लेकिन हम यहाँ बड़े सपने देख रहे हैं, लाख, दो लाख, पाँच लाख महीने कमाने का, तो हमें क्या करना चाहिए? हमें सबसे पहले SKILL पे काम करने की ज़रूरत है। जबकि directselling में लोग ज्वाइन करते हैं वो SKILL पे फोकस नहीं करते हैं। पहले अपने SKILL को डेवलप कर ले, क्योंकि आज के डेट में लोग सर आपके साथ तभी कनेक्ट होंगे जब वो मानते हैं कि हमसे ज़्यादा ये अनुभवी हैं।
मतलब ये कि एक साधारण परिवार से, एक कमज़ोर बैकग्राउंड से भी निकल कर अगर अपने सपनों को पूरा करना चाहता है तो पहले उसको अपने SKILL को एनहांस करना पड़ेगा।
बिल्कुल सर, क्योंकि आज मैं एक गांव से हूं सर, मेरी तो एजुकेशन एक ग्रामीण परिवेश से हुआ है जहां की रोड भी नहीं थे, न तो बेहतर एजुकेशन था। मैं तो सरकारी स्कूल में पढ़ाई किया हूँ, कभी प्राइवेट स्कूल होता क्या है ये तो मैंने देखा ही नहीं हूँ सर। तो जो कुछ भी आज मैंने किया है सर, मैं अपना SKILL की वजह से किया। मैं हमेशा लर्निंग मोड में रहता हूँ, हमेशा सीखने के पीरियड मोड में रहता हूँ। आपको वाकई नेटवर्क मार्केटिंग में बेहतर करना है, directselling में बेहतर करना है, तो आपको मीटिंग, सेमिनार, लीडर्स मीटिंग, हर मीटिंग को ज्वाइन करना पड़ेगा। इसलिए सीखना बहुत ज़रूरी है सर। जब तक कि सीखेंगे नहीं तब तक के कुछ नहीं कर सकते।
अगर मैं SKILL की बात करूं, सीखने की बात करूं, तो आपको क्या लगता है directselling में क्या चीज़ बहुत इंपॉर्टेंट है, क्या चीज़ है जिसको सीखने के बाद एक आदमी बुलंदियों के सफ़र पर आगे बढ़ सकता है? पर यहाँ सवाल ये आता है कि किस तरह के SKILL वो एक्वायर करे इस इंडस्ट्री में, अगर उसको कामयाब होना है तो क्या-क्या चीज़ें हैं जो एक आम इंसान को सीखनी चाहिए ताकि वो अपने सपने पूरे कर पाए।
यहाँ पे रियल में जो सिस्टम कहता है, अक्सर हाँ लोग अपने हिसाब से काम करना शुरू करते हैं, लेकिन जैसे एक डॉक्टर लाइन है, डॉक्टर डॉक्टरी लाइन है, तो वहाँ पे डॉक्टरी जो पढ़ाया जाता है उसके हिसाब से वर्क करना पड़ेगा। इंजीनियरिंग में अगर सॉफ्टवेयर इंजीनियर है तो सॉफ्टवेयर में क्या पढ़ना उसको पढ़ना पड़ेगा। उसी तरीके से directselling में जो बेसिक है उस बेसिक को जानना पड़ेगा, और जब तक कि उस बेसिक को नहीं जानेंगे और बिना जाने हुए फील्ड में उतर गए तो आप फेल कर जाएंगे सर।
तो बेसिक नॉलेज होना चाहिए। अब वो नॉलेज आएगा कहाँ से? तो वो आएगा उन आपके लीडर से जो लगातार मेहनत फील्ड में कर रहे हैं। वो अपने खट्टे मीठे अनुभव को बताएंगे, लॉ ऑफ एवरेज बताएंगे कि कितने लोगों को बताने के बाद क्या रिजल्ट आएंगे, गोल सेटिंग क्या होता है, प्लान क्या होता है, प्रोडक्ट्स क्या होते हैं। ये सारी चीज़ों का जब वो नॉलेज देंगे, लोगों के साथ कैसे आई कांटेक्ट बनाना है, जब ये सारी हेयर कटिंग क्या होनी चाहिए, मतलब आपका प्रॉपर ड्रेस कोड क्या होना चाहिए, ये सारा जब सिस्टमेटिक तरीके से जब वो पालन करवाएंगे और जब उसको आप पालन करने में कामयाब, लेकिन ये तभी आप करने में कामयाब होंगे जब आप अपना मेंटर मानेंगे। जीवन में अगर सफल होना है सर तो किसी न किसी एक को मेंटर मानना पड़ेगा।
ओके, तो एक जो नया एस्पिरेंट है, अगर उसको अपने जीवन में बड़ी बुलंदियों पर जाना है और नेटवर्क इंडस्ट्री में directselling में एक बड़ा मुकाम हासिल करना है, तो सबसे पहले उसको एक मेंटर बनाना पड़ेगा, एक लीडर जिसके अंडर वो लगा है उसको समझना चाहिए, उसकी सुननी चाहिए।
बिल्कुल हंड्रेड परसेंट सर। और जो लोग नहीं समझे हैं वो फेल करते आ रहे हैं और आगे फेल भी करते रहेंगे।
बहुत बढ़िया। आप जो SKILL की बात कर रहे थे, ठीक है, उसको सुनना है, उसको समझना है, लेकिन इसके अलावा कोई और भी चीज़ें हैं जो एक डायरेक्ट सेलर को इस इंडस्ट्री में सफल होने के लिए करनी चाहिए?
सर सबसे बड़ी बात तो यहाँ पे ये है सर कि कैटेगरी हमारे समाज के तीन हैं सर, एक लोअर कैटेगरी, एक मिडिल कैटेगरी और हाई कैटेगरी। तो सबसे हाई कैटेगरी वालों के पास तो पैसे हैं सर, वो कुछ भी कर लेंगे। मिडिल कैटेगरी वाले लोग जो है जल्दी तो बिजनेस में आते नहीं हैं, क्योंकि वो अधजल गगरी छलकट जाए वाले कहावत है, तो उनके पास पैसे होते हैं और वो लोगों को हल्के में लेते हैं। लोअर कैटेगरी वालों के पास जो है, या तो मिडिल वालों को आप ये भी कह सकते हैं कि सर उनके पास विकल्प है कि कहीं दुकान भी खोल सकते हैं जीविका के लिए, उनके पास दस लाख बीस लाख पचास लाख होते हैं तो वो अपना जीविका चला सकते हैं। लेकिन जो लोअर कैटेगरी के हैं सर, जिनके पास खाने के लिए भी बेहतर पैसे नहीं हैं, लेकिन उनके सपने बड़े हैं, तो वो कैसे कर पाएंगे? क्या लगता है आज दुकान अगर कहीं करना चाहेंगे तो सबसे पहले दो लाख तीन लाख एडवांस देना होता है, फिर दुकान में जो है पूंजी लगाने के लिए पैसे चाहिए, उसके बाद हिडन खर्च भी हैं। हिडन खर्च क्या है? बिजली बिल हो गया, किराया हो गया, तो ये सब सारे खर्च हैं हिडन सर। तो जब हिडन खर्च हैं तो उनका रातों का नींद दिन का चैन खत्म। तो सबसे पहला नंबर तो उनके पास है ही नहीं, तो वो कर नहीं सकते हैं। लेकिन सपने बड़े हैं, तो विकल्प उनके पास आज के डेट में प्योर directselling, कोई भी बेस्ट कंपनी को जो अगर पकड़ ले, और मैं तो कहूँगा Amulya Herbs को पकड़े, क्योंकि अब तो यूनिवर्सिटी भी जो है कोर्स कराना शुरू कर दी, तो जब वो एम बी ए वगैरह करके जब आएंगे तो वहाँ पे साधारण, और एम बी ए करने के लिए साधारण फैमिली के बच्चे को तो पॉसिबल है नहीं, तो उस कंडीशन में तो फिर वहाँ वो चुप कर जाएंगे सर।
लेकिन आज मैं सभी साथियों को बोलना चाहूँगा जो मेरी बातों को सुन रहे हैं, मैं उनको संदेश देना चाहूँगा कि अभी भी मौका है, आ जाइए अमूल्या हर्ब्स में, जहाँ पे अमूल्या एकेडमी की स्थापना हुई है। और ये तीन महीने का कोर्स जो है सर वाकई लाजवाब है, क्योंकि यहाँ पे जो नीड है लोगों को एक नई पद्धति के साथ है। तो यहाँ पे तीन महीने का जो कोर्स दिया जा रहा है और ये तीन महीना रियल में अगर कर ले तो उनका स्किल डेवलप हो जाएगा, और जब स्किल डेवलप होगा तो वो सेल पे काम कर ले तो उनकी इनकम दस बीस हज़ार महीने की आ जाएगी सर।
बहुत बढ़िया। तो आपकी एक तो ये समझ में आई बात कि जो भी डायरेक्ट सेलर इस इंडस्ट्री में आ रहा है तो जो भी उसको लेकर आ रहा है उसको मेंटर समझे, उसको गुरु समझे और उसको दिल से फॉलो करे, मीटिंग्स को अटेंड करे। और जो अमूल्या एकेडमी में जो टेक्निकल कोर्स है, जो तीन महीने का कोर्स की आप बात कर रहे हैं, उससे उसके टेक्निकल स्किल डेवलप हो जाएंगे जो उसको कामयाब होने में मदद करेंगे।
मैं ऐसा इसलिए बोल रहा हूँ सर कि सभी लोग टीम वर्क कर नहीं सकते हैं। जनरली directselling में होता क्या है ना कि टीम ऊपर वाले तो कमा लेते हैं, नीचे वाले नहीं कमा पाते हैं। लेकिन मेरा मानना सबसे लास्ट का बंदा पैसा कैसे कमाए सर, ये किसी ऑर्गेनाइजेशन में नहीं है सर। लेकिन अमूल्या हर्ब्स में ये चीज़ है कि सबसे लास्ट जो पहला बंदा है, लास्ट में जो ज्वाइन किया, वो पैसा कमा सकता है एक भी बिना लोगों को जोड़े हुए। और वो किसकी वजह से? अमूल्या एकेडमी की वजह से। क्योंकि एक्यूप्रेशर कोर्स वो कर लेते हैं। क्योंकि अभी तक के पद्धति मैंने तीन जाना था सर, एक एक्यू ये एलोपैथ, होम्योपैथ, आयुर्वेद, और अभी नया उभरता हुआ, जबकि ये पुराना पद्धति है लेकिन कहते हैं ना हाईलाइट नहीं, तो वो एक्यूप्रेशर पॉइंट दे करके लोगों को आप ठीक कर सकते हैं। अमूल्या एकेडमी एक मौका देती है जो कि आज पूरे directselling इंडस्ट्री में कहीं पे इस तरीके का नहीं है। सब लोग सिर्फ मोटिवेशन दे करके लोगों को जोड़ो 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 जोड़ो, माल बेचो बेचो बेचो, सिर्फ ये कर रहे हैं। तो thanks है अमूल्या हर्ब्स को सर कि ये मौका दे रही है फ्री में एक तरीके से। अगर गौर किया जाए तो बिल्कुल फ्री है सर। आज I T I भी करते हैं तो तीस से पैंतीस हज़ार लग जाते हैं, बी एड डी एड करते हैं तो लाख डेढ़ लाख लग जाते हैं, और लास्ट रिजल्टेंट क्या है? वही करोड़ों लोगों के भीड़ में फाइट करना। स्वयं रोजगार वहाँ से नहीं हो सकता, लेकिन अमूल्या एकेडमी मौका देती है स्वयं रोजगार का। शुरुआत में आप ट्रेनिंग लेते हैं एक्यूप्रेशर का, तो ज़्यादा आप फ्री में लोगों को एक्यूप्रेशर दे दें, और अगर डेली का दो से दो से तीन हज़ार का भी मेडिसिन अगर डेली निकाल लेते हैं तो महीने का लाख रुपये का टर्नओवर चला गया। अब आप इमेजिंग कर सकते हैं सर, जिनका लाख रुपये का टर्नओवर हो गया तो पैसा तो बाय डिफ़ॉल्ट आएगा, उनका फैमिली चलने में कहीं कोई दिक्कत नहीं होगा। और सबसे बेहतर बात यह होगा सर कि वो पद्धति देखते देखते आपके बच्चे भी सीख रहे होंगे, और कल के डेट में, कल के डेट में सर जब बच्चे सीख रहे होते हैं तो उस कंडीशन में बच्चे को किसी फील्ड में करियर नहीं बना तो उनका यहाँ एक बना बनाया प्लेटफॉर्म आप दे करके जा रहे हैं।
बहुत ही बढ़िया सर, बहुत बढ़िया। मतलब ऐसा प्लेटफॉर्म जहाँ पर आप लिगेसी क्रिएट कर सकते हैं टेक्निकल SKILL नॉलेज हायर करके।
बिल्कुल सर, बिल्कुल सर, बिल्कुल।
ग्रेट सर, ग्रेट सर। एक चीज़ जो जनरली नेटवर्क में हम देखते हैं, लोग शेड्यूल नहीं बनाते। मतलब एक, एक डायरेक्ट सेलर को अ, पूरे दिन में क्या करना चाहिए, क्या उसका शेड्यूल होना चाहिए?
ये बात पे मुझे हँसी भी आता है सर, इसलिए आता है क्योंकि अक्सर हाँ लोग जो है सर जब directselling को ज्वाइन करते हैं, एक तो पहला नंबर लोग सेल्फ वर्क करना पसंद नहीं करते हैं। लोगों को ये लगता है भाई मुझसे चौदह घंटा खटा लो, अठारह घंटा खटा लो, महीने का दस हज़ार दे दो, बीस हज़ार दे दो, महीने का फिक्स चाहिए। लेकिन सबसे बड़ी बात यह है सर कि जब वो नौकरी के लिए जाते हैं कहीं भी, वो प्राइवेट जॉब हो, सरकारी जॉब हो, कोई भी जॉब हो, वहाँ पे वो ड्यूटी टाइमली जाते हैं और छुट्टियाँ वहाँ नहीं मारते हैं। वहाँ पे बहाने ये नहीं लगाते हैं कि मेरा जो है परिवार में चचा आ गए, अंकल आ गए, आंटी आ गई, मौसी आ गई, आज मैं नहीं जा सकता हूँ। ये बहाने नहीं होते हैं। अगर रास्ते में भी फूफा जी मिल गए ना तो बोलेंगे फूफा जी मैं ड्यूटी जा रहा हूँ, आप घर पे चलो, मैं मिलता हूँ शाम में। लेकिन directselling की सबसे बड़ी विडम्बना ये है सर कि अगर वहाँ पे कोई आ गए तो वो वहीं से वापस आ जाएंगे। सबसे बड़ी निगेटिविटी ये है सर। इसका मतलब ये है कि directselling में लोग, जबकि वो जॉब से ज़्यादा सपना यहाँ देख रहे हैं सर, और जब सपना बड़ा देख रहे हैं तो मेरा जहाँ तक मानना है सर कि वहाँ जितना डेडिकेशन के साथ आप काम कर रहे हैं उससे ज़्यादा डेडिकेशन यहाँ पे होना चाहिए। पाँच साल जितना शिद्दत से आप नौकरी कर रहे हैं सर, उतना ही शिद्दत के साथ directselling में एक शेड्यूल बनाइए कि सुबह उठना है, नहाना धोना है और घर से नौ बजे हर हालत में निकल जाना है। ये डिसाइड कर ले फाइव ईयर। मेरा जहाँ तक के मानना है सर कि अगर इस तरीके से एवरीडे रूटीन बना करके अगर काम किया जाए तो मैं गारंटी दे सकता हूँ सर कि उनके जीवन में फाइनेंशियल स्थिति बहुत बेहतर हो जाएगा।
हाँ जी, बिल्कुल आप ठीक कह रहे हो, क्योंकि बहुत से डायरेक्ट सेलर ये शिकायत करते हैं कि यार हमने दो साल लगा लिए, बना तो कुछ नहीं, पैसा तो आया नहीं।
लेकिन सच्चाई जो है सर मैं बताऊं, उनसे आप ये पूछ लीजिए सर कि सिक्स मंथ का सिर्फ दो साल में तीन महीने का आप डेली का रूटीन दिखा दो कि आपने कितना डेली प्लान किया,
<laughs> बिल्कुल ठीक बोल रहे हो आप, बिल्कुल ठीक बोल रहे हो।
तो पता चलेगा सर दस प्लान ही बढ़िया से नहीं किए हैं वो।
हम्म।
क्योंकि लॉ ऑफ एवरेज है सर कि अगर सौ लोगों को बताते हैं तो दस लोग आते हैं।
लोग जॉब में सीरियस होते हैं लेकिन इस बिजनेस में सीरियस क्यों नहीं होते?
क्योंकि इस व्यापार को वो जो है सर डर डर के करते हैं, शर्मिंदगी के साथ काम करते हैं, क्योंकि शुरुआत में मेरे साथ भी हुआ था।
हम्म।
मैं जब स्टार्टअप किया था तो प्रैक्टिस लाइन में हूँ सर, तो पहला दिन जब बैग लेके निकला तो पहली बार तो लोग टच नहीं किए, उनको तो लगा कि जो है जा रहे हैं कहीं।
हम्म।
लेकिन दिन भर में दो से तीन बार जब मैं निकल गया तो लोग पूछे डॉक्टर साहब आप क्या कर रहे हैं? तो मैं मोटिवेट होकर के मैं सोचा कि चलो बता देता हूँ। तो मैंने, मैं, क्योंकि अमूल्या में तो हमको लगा उस समय शुरुआत था तो पता नहीं था आयुर्वेद होता क्या है, तो आ रहे थे चाय पत्ती वगैरह, तो मैंने सोचा इसी को बता देता हूँ, ले लेंगे। तो बोले अच्छा अच्छा आप चाय पत्ती बेचने लगे। अब समस्या क्या हुआ सर कि रात में मैंने डिसीजन ले लिया कि अब नहीं करना है, ये तो मेरा प्रतिष्ठा की बात है, प्रतिष्ठा चला जाएगा, डॉक्टर साहब का पोस्ट है। लेकिन जब पत्नी से डिस्कशन किया तो पत्नी ने बोला क्या लगता है जो जिन्होंने बोला ये बात कि आप क्या करने लगे, कल आपकी बच्ची की शादी करनी है और वहाँ पे दस लाख रुपए खर्च करने हैं, तो क्या लगता है वो पड़ोस के या तो जो जिन्होंने बोला क्या वो आपको दे देंगे?
हम्म।
बोले नहीं। मैं फिर बोला कि जो है कल आपके घर में राशन नहीं रहेंगे तो क्या वो दे देंगे? बोले नहीं। तो जब वो दे नहीं सकते हैं तो उनकी बातों में आप आ कैसे सकते हैं?
बहुत बढ़िया।
और उसी समय मैंने डिसीजन लिया, उसी नाइट मैंने डिसीजन लिया कि दुनिया क्या कहती है उससे मुझे कोई मतलब नहीं है, मुझे आगे जाना है।
तो एक डायरेक्ट सेलर को ऐसे कोई पाँच काम बता सकते हैं जो उसको ज़रूर करने चाहिए, रोज़ करने चाहिए या ऑल्टरनेट डे पे करने चाहिए? कौन से इम्पोर्टेंट जो वर्क हैं जो एक डायरेक्ट सेलर जो इस इंडस्ट्री को ज्वाइन कर रहा है जो करे?
सबसे पहला तो जो है सर लिस्टिंग तो ज़रूरी है, क्योंकि होता क्या, लिस्टिंग क्यों ज़रूरी होता है?
हम्म।
अगर मैं किसी एरिया में जा रहा हूँ, अगर विदाउट लिस्टिंग के गया तो उस कंडीशन में क्या होता है, जब मैं घर लौटता हूँ तो पता चलता है कि वो बंदे से नहीं मिल पाया मैं।
हम्म।
और अक्सर हाँ, एक सबसे बड़ी बात मैं बोल रहा हूँ सर, डायरेक्ट सेलर का, वो जाते हैं समझाने के लिए। मेरा कहना समझाने के लिए नहीं जाना है सर, आपको बताने के लिए जाना है कि अमूल्या ये चीज़ है।
समझाना और बताने में क्या फ़र्क है?
अंतर ये है सर, क्योंकि वहाँ पे समझाने के उद्देश्य से जा रहे हैं, मतलब मेरे दिमाग में बैठा हुआ है कि इन्हें ज्वाइन कराना।
हम्म।
लेकिन रियल आज बड़ी बड़ी इंडस्ट्री को देख लीजिए सर, वो कहाँ लोगों को समझाने का काम कर रही है, वो तो अपना प्रमोशन कर रही है, लोगों को बताने के काम कर रही है कि हमारे पास ये है, ये है, ये है।
हम्म।
तो हम जब नॉलेज, सही नॉलेज के साथ वो जब लोगों के पास बात को रख रहे हैं तो मैं इम्प्रेस होता हूँ ना सर, तो मैं ऑटोमेटिक परचेजिंग करता हूँ।
हम्म।
तो मेरा माइंड सेट होना चाहिए कि मैं जो जा रहा हूँ वहाँ पे बताने के लिए, वो रियल तरीके से बिना कोई लालच के साथ मैं अपनी परिस्थिति को रख दूँ, लेना ना लेना उनके हाथ में है,
तो बताना इम्पोर्टेंट है या समझाना इम्पोर्टेंट है?
बताना इम्पोर्टेंट है।
एक और directselling में प्रॉब्लम है, आपने भी शायद ये फेस करी हो। कुछ लोग शुरुआत करते हैं, एक लेवल पर पहुँच जाते हैं और उसके बाद वो सेटिस्फाइड से हो जाते हैं, फिर उनको जितना भी पुश करो वो वहाँ काम नहीं करते। वो की स्थिति कैसे आती है, क्यों आती है और इसका क्या समाधान है?
बिल्कुल सर, ये तो इसका मैं दूसरों पे तो नहीं बोलना चाहूँगा सर, मैं अपने ऊपर ही बोलना चाहूँगा।
हम्म।
क्योंकि जब मैं अमूल्या को ज्वाइन किया था तो हमारी क्लिनिक कमाई सात से आठ हज़ार महीने की थी सर।
हम्म।
तो मैंने सीनियर को बोला कि सर यहाँ से मैं कितना कमा लूँगा, तो उन्होंने एक सवाल किया था हमसे कि Dharamvir जी कितना चाहिए आपको, तो मैं बोला सर बीस हज़ार महीने आ जाए तो बहुत बेस्ट है।
हम्म।
बोले बस? बोले हाँ सर बहुत हो गया, तब तो मैं फुल टाइम लग जाऊँगा। और जब मैं काम स्टार्ट किया तो बीस हज़ार से ज़्यादा आना शुरू हो गया। अब तब मुझे लगा कि जो है ये तो बहुत पैसे हो गए, अब इससे तो ज़्यादा चाहिए नहीं क्योंकि कमिटमेंट के हिसाब से आ गया।
हम्म।
लेकिन नहीं सर, सच्चाई यहाँ पे यही है कि जब आपकी अर्निंग बीस हज़ार हुई तो आप वहाँ से फैमिली को स्टेबल किए,
हम्म।
आप सफल नहीं हुए। वहाँ पे संभलने की ज़रूरत है। अगर आप वहाँ पे संभल गए तो आप बेहतर कर सकते हैं, क्योंकि शुरुआत आपकी वहाँ से इसलिए होती है कि आप तो बीस हज़ार कमा लिए, लेकिन आपके साथ जितने लोग आए वो कितने लोग कमा रहे हैं, उन सभी लोगों के लिए आपको खड़ा होना पड़ेगा और उनके लिए जो है कदम से कदम मिला कर के चलना होगा, क्योंकि जितना ज़्यादा हमारे ज़्यादा नीचे से अचीवर होंगे हम तभी वो बीस हज़ार को भी अस्थाई कर पाएंगे, अदरवाइज वो बीस हज़ार से जीरो रुपया में आने में भी टाइम नहीं लगेगा।
ओ, ओके।
तो जब ये बात समझ में आया सर, तब से मैंने कसम खाया कि मुझे और करना है और करना है, और आज नतीजा है सर कि डायमंड डायरेक्टर भी हुआ हूँ, लेकिन उसके बावजूद भी मैं एवरी मंथ जीरो मानता हूँ,
हम्म।
क्योंकि लेवल आज directselling में लोग जो है सर लेवल लेके घूमते हैं, लेवल कुछ नहीं होता, लेवल तो एक सामान्य पोस्ट है सर।
हम्म।
जैसे आज एक डीएम है तो डीएम एक लेवल पोस्ट हो गया, क्या उनको ड्यूटी नौ से दस चार नहीं करना पड़ेगा क्या? दस से चार करना पड़ेगा ना सर, तो ड्यूटी तो करना पड़ेगा। तो लेवल तो मिल गए लेकिन ड्यूटी तो करना पड़ेगा। लोग directselling में क्या होते हैं, लेवल जब मिलते हैं तो बोलते हैं मैं डायमंड हो गया, अब नीचे थोड़े काम करूंगा। नतीजा वहां पे फेल का कारण यही है सर, जबकि उनकी और पूरी एनर्जी के साथ लगने की जरूरत है।
ओके, तो मतलब कहने का ये है कि जब एक लीडर जो सपना लेकर चलता है, जब वो सपना पूरा हो जाता है तो रुक कर एक बार देखे कि वहाँ तक कितने और लोगों को लेकर आया है।
बिल्कुल सर।
अगर उसका सिर्फ सपना अपना ही था तो वो ज़्यादा समय तक सस्टेन नहीं कर पाएगा उसको, जब तक कि नीचे से टीम को अपने बराबर ना ले।
क्योंकि पहले अगर आप बीस हज़ार कमा रहे हैं और आपके नीचे वाले बीस हज़ार कमाने वाले नहीं हैं तो वो तो भाग नहीं रहे होंगे ना। वो तब भागेंगे जब उनके सपने पूरे होंगे।
मतलब उनको अगर भगाना है तो उनको अपने लेवल तक भगा के अपने लेवल तक लेकर आओ और आपका लेवल फिर ऑटोमेटिकली और ऊपर जाना शुरू।
बिल्कुल सर, उसके लिए फिर आपको करने की ज़रूरत नहीं है, नीचे वालों का लेवल लेते आए, आपका लेवल ऑटोमेटिक चला जाएगा।
ओके ओके तो शायद यही बहुत से लोग गलतियां करते हैं कि अपने लेवल पर सेटिस्फाइड हो गए, और आपका कहना है कि अगर वो वहाँ से अपने टीम को नहीं देखेगा, पीछे मुड़कर अपनी टीम को ऊपर नहीं लेकर आएगा, तो फिर उसका पतन स्टार्ट हो जाए।
क्योंकि इसमें मेरा एक लाइन है सर, लोग कहते हैं ना दुनिया झुकती है झुकाने वाला चाहिए, लेकिन मेरा मानना है सर दुनिया उठती है उठाने वाला चाहिए।
बहुत बढ़िया, बिल्कुल ठीक कह रहे हो, बिल्कुल ठीक कह रहे हो। लोगों को डायरेक्शन चाहिए।
क्योंकि हमें, मैं ये स्लोगन इसलिए बोल रहा हूँ सर क्योंकि मैं उठ नहीं रहा था, सुनील सर जैसे लीडर मिले तो उन्होंने मुझे उठा करके उस जगह से उठा करके, क्योंकि मेरा सपना मर चुका था। मेंटर सिर्फ बेहतर होना चाहिए और मेंटर को दिल से फॉलो कर ले, कभी उनके साथ बहस न करे, ऑटोमेटिक आप टॉप पे आ जाएंगे।
बहुत बढ़िया। एक और समस्या ज़्यादातर डायरेक्ट सेलर्स को रहती है, जब हम ज्वाइन करते हैं तो बात होती है लिस्ट बनाओ, लिस्ट बनाओ, लिस्ट बनाओ। ज़्यादातर लोगों की लिस्ट या तो काम नहीं कर रही होती या वो ख़त्म हो जाती है। ऐसी स्थिति में एक डायरेक्ट सेलर को ऐसा क्या काम करना चाहिए लिस्ट हमेशा बढ़ती रहे?
क्योंकि रटा रटाया चीज़ बताया गया है, मेक ए लिस्ट बनाइए, और मेक ए लिस्ट में बताया जाता है फ्रेंड का, रिलेटिव का, अड़ोस पड़ोस का, और जो लोग ये तीनों लिस्ट के इर्द गिर्द घूम रहे हैं, हो सकता है, मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि फ्रेंड लिस्ट काम नहीं आएगा, रिलेटिव लिस्ट काम नहीं आएगा, पड़ोसी का लिस्ट काम नहीं आएगा, वो तीनों लिस्ट काम आएंगे, लेकिन आपको वो तीनों लिस्ट से बाहर निकलना पड़ेगा। जब आप उस लिस्ट में घूम रहे हैं, आप बड़ा बिजनेस नहीं कर सकते हैं। तो आपको, क्योंकि बड़े-बड़े बिजनेसमैन जितने हैं उनके रिलेटिव लोग परचेजिंग नहीं कर रहे हैं। आज शहर में देख लीजिए ना सर, यहाँ से निकलिए मार्केट में जितने दुकान हैं, कितने उनके फ्रेंड आ रहे हैं खरीदने के लिए, कितने रिलेटिव आ रहे हैं, कितने पड़ोसी आ रहे हैं, वो जितने लिस्ट हैं सारे अनजान हैं सर। तो 140 करोड़ की आबादी है सर। जीत बना लीजिए कि मुझे लिस्ट पे काम करना है, नए लिस्ट पे काम करना है। अब नए लिस्ट आएंगे कैसे? आज अगर मुझे जॉब लग जाए और सरकार मुझे जो है किसी भी ब्लॉक में भेज दे, वहाँ तो मेरे लिए अनजान है, और सरकार कह दे कि ये पूरी पंचायत को या पूरे ब्लॉक को घरे घर जाकर सर्वे कर देना है, तो वहाँ तो मैं अनजान पे ही जाके काम करता हूँ ना सर। इसका मतलब यह है कि वहाँ सैलरी की वजह से हर घर में जा कर के एंट्री मार रहे हैं, लेकिन यहाँ दुख की बात यह है कि अपना व्यापार खड़ा करने के लिए अनजान घर में जाने की जब बात आ रही है तो हम बोल रहे हैं कि हम अब ये काम करेंगे।
मतलब ये ऐसा व्यापार जिसकी आप बात कर रहे थे जहाँ पे SKILL के साथ लिगेसी क्रिएट हो रही है, आप कह रहे हैं कि एक ऐसी लिगेसी क्रिएट हो रही है कि आप टेक्निकली SKILL कर कर अपने बच्चों को भी इस व्यापार में लाकर अपनी गद्दी सौंप सकते हैं।
बिल्कुल सर।
उसके लिए अब आपको रुकना नहीं चाहिए, आपको लगातार प्रयास करना चाहिए।
बिल्कुल बिल्कुल
लिस्ट कभी ख़त्म नहीं होगी। अनजान लोगों के बीच में जाइए, लेकिन जाइए तब जब अपने आप को आप उस लेवल पर बना लें, एक्वायर।
बिल्कुल, क्योंकि SKILL जब आएंगे तो ऑटोमेटिक आप लोगों के पास अपनी बातों को बेहतर तरीके से रखेंगे, और जब बेहतर तरीके से रखेंगे तभी तो लोग आपकी बात को सुनेंगे, और जब बात जब सुनेंगे सर तो ऑटोमेटिकली है वो आपके साथ कनेक्ट होंगे। फिर तो लिस्ट की आपकी कमी नहीं है। अगर वहाँ भी समझ में नहीं आ रहा है कि आप नहीं जा सकते हैं तो सोशल मीडिया का ज़माना है सर, सोशल मीडिया से लिस्ट उठा सकते हैं।
पर कन्विंसिंग के लिए आपको अपने SKILL है, SKILL के ऊपर काम करना
SKILL जरूरी है, वो तभी लिस्ट आपको बन पाएंगे, अदरवाइज नहीं बन पाएंगे।
नहीं बन पाएगी। अमूल्य में आपको डॉक्टर ऑन कॉल ने किस तरह से हेल्प करा?
अ, मैं Amulya Herbs के डॉक्टर एंड कॉल मैडम को मैं thanks करना चाहूँगा, स्पेशल शशि मैम को, क्योंकि शुरुआत में तो मेरा सपोर्ट शशि मैम से मिला और उसके बाद रेखा मैम आई, उनका भी ज़बरदस्त सपोर्ट हम लोगों के साथ रहा है। और मैं तो आयुर्वेद से था नहीं सर, एलोपैथ को मैं समझ रहा था। तो शुरुआत में मैंने डॉक्टर मैम को, और यहाँ से एक चीज़ मैं बताना चाहूँगा सर, लिस्ट जनरेट करने का ये सबसे बेस्ट माध्यम है हमारा। मैं इसको थोड़ा सा कनेक्ट कर रहा हूँ सर। ये लिस्ट जनरेट करने का सबसे बेस्ट तरीका है, क्योंकि आपके पास नेटवर्क बनाने का पैसे नहीं है, दौड़ करके आप 20 किलोमीटर नहीं जा सकते, तो आप शुरुआत में क्या करें कि आप डॉक्टर एंड कॉल का सहारा लेकर के आपके समाज में बीमार लोग भरे पड़े हैं, आप उनका ट्रीटमेंट करना शुरू कर दें। इससे क्या होगा कि कंपनी का प्रोडक्ट की क्वालिटी भी आपको पता चल जाएगा और पैसे फाइनेंशियली भी स्ट्रांग होना शुरू हो जाएंगे। और जब फाइनेंशियली स्ट्रांग होना शुरू हो जाएंगे, उसी पीरियड में आप देखेंगे कि उनके घर में बच्चे, हमारी अमूल्य एकेडमी भी है यहाँ पे, तो उसका फ़ायदा भी आप उठा लेंगे।
कितना सपोर्ट लेते हैं लगभग हफ्ते में डॉक्टर ऑन कॉल का?
मेरा तो मानना है सर कि हर डिस्ट्रीब्यूटर को डॉक्टर ऑन कॉल का ही सहयोग से ट्रीटमेंट देना चाहिए। आज एक बीएमएस करने में भी 20 से 25 लाख 30 लाख लग जाते हैं सर। तो हमारे पास हमारे वो गरीब भाइयों, खास करके मैं उनको बोल रहा हूँ सर बार बार, कि उनके पास पैसे नहीं है कि वो डिग्री ले सकें, लेकिन अमूल्य ऑर्गेनाइजेशन ये मौका देती है सर।
कि आप कोई भी पेशेंट को जब आप रिपोर्ट है, आप रिपोर्ट को भेज दें और भेजने के बाद मैम से आप सलाह ले लें, सलाह लेने के बाद आप उनके आधार से दवाएं आप मार्केट में चलाएं, तो इससे फ़ायदा क्या हो गया कि आप बीएमएस नहीं भी हैं लेकिन प्रिस्क्रिप्शन बीएमएस वाला लिखाया, जो कि आज समाज का सबसे बड़ा चीज़ है। आज कहीं भी डॉक्टर से दिखाने के लिए जाते हैं सर तो वहाँ पे फ़ी लगते हैं 500, तो अपने समाज का अगर एवरी डे 10 पेशेंट को दिखाए तो 5000 तो अपने समाज का पैसा यहाँ से बचा दिए।
हम्म।
दूसरा, जांच में भी आप बचा रहे हैं क्योंकि मैम को ज़रूरत होता है तब वो जांच कराती है, अदरवाइज वो जांच भी नहीं कराती है।
बिल्कुल बिल्कुल,
तो जितना जांच और फी में जाता उतना में तो अमूल्य का मेडिसिन हो जाता है।
बहुत बढ़िया।
तो एक तरीके से बिल्कुल सुविधा ज़बरदस्त है सर। और मैं कहूँगा कि ये हमारे लिए डॉक्टर इन कॉल ज़बरदस्त है सर, रामबाण है।
और अमूल्य एकेडमी के बारे में आपने SKILL की बात करी, कितने लोग हैं जिन्होंने आपके इस प्रोग्राम को तीन महीने का जो बेसिक हेल्थ मैनेजमेंट सिस्टम है या एक्यूप्रेशर है करने के बाद जो आज अच्छी सेल कर रहे हैं, कितने आपकी टीम में लोग हैं?
आज हमारे टीम में बहुत सारे ऐसे लोग हैं सर जो कि अपना क्लिनिक बजाते खोल के चला रहे हैं। लोगों के माइंडसेट में जो है कि कैरियर का मतलब नौकरी, लेकिन अमूल्या इस मिथ्या को तोड़ने का काम कर रही है कि कैरियर का मतलब नौकरी नहीं, कैरियर का मतलब स्वयं रोजगार।
तो सर, एक जो नया एस्पिरेंट है या एक नया सपने लेकर एक लड़का ज्वाइन कर रहा है, लड़की ज्वाइन कर रही है इस इंडस्ट्री को, कितना समय लगता है सफल होने में, कितना समय उनको देना चाहिए इस इंडस्ट्री के अंदर?
समय की बात आती है सर तो यहाँ पे मैं बोलना चाहूँगा समय दो तरीके का होता है। एक समय होता है कि सिर्फ मैं पाँच साल बोलूँ तो वो पाँच साल सिर्फ ज्वाइन कर गए और पाँच साल समय काट दिए, समय वो नहीं होता है सर। दूसरा एक ये होता है कि समय का मतलब आप दो साल दिए तो कंसिस्टेंसी के साथ दिए, तीन साल दिए कंसिस्टेंसी के साथ दिए, चार साल दिए कंसिस्टेंसी के साथ दिए, पाँच साल दिए कंसिस्टेंसी के, तो कंसिस्टेंसी आपकी कितनी है ये बहुत बड़ा मैटर करता है। और मेरा मानना है सर कि जो पाँच साल लगातार कंसिस्टेंसी के साथ काम कर लिया वो इंसान, गारंटी मैं देता हूं सर कि वो सफल हो जाएंगे।
ओके, पाँच साल।
बिल्कुल सर, पाँच साल बहुत ज़्यादा हो गया सर, लेकिन कंसिस्टेंसी होनी चाहिए सर उनकी रूटीन में। जिस तरीके से नौकरी में बोलते हैं ना कि पूरे साल का तीस दिन छुट्टी है, उनका भी होना चाहिए वही सर।
आ, हम सब जब पढ़ाई शुरू करते हैं तो बचपन से एक सपना दिखाया जाता है कि पढ़ोगे लिखोगे तो बनोगे नवाब, तो बड़ा बनने के लिए हमें कहा जाता है पढ़ लो, लेकिन क्लैरिटी कुछ नहीं होती। हम ग्रेजुएशन कर लेते हैं, पोस्ट ग्रेजुएशन कर लेते हैं, अठारह बीस साल पढ़ लिए, लेकिन यहाँ पर आपने कहा कि अगर सिर्फ पाँच साल लगन के साथ लगा दिए तो सफलता सुनिश्चित है।
बिल्कुल सर,
बहुत बढ़िया सर, बहुत बढ़िया।
क्योंकि आज डॉक्टरी की पढ़ाई करने के लिए बच्चे को जो है आंख पे चश्मे चढ़ जाते हैं सर,
हम्म।
सिर्फ एक सर्टिफिकेट मिलता है,
हम्म।
वो वहाँ पे सफल नहीं है सर। सिर्फ एक सिंबल मिला कि आप डॉक्टर बन गए,
हम्म।
लेकिन सिंबल मिलने से थोड़े हो जाएगा। आपको तो मार्केट को तब प्रूफ करना होगा जब या तो गवर्नमेंट जॉब लेंगे तो एक सैलरी होगी, तो वहाँ आप सफल नहीं हैं, आप एक सैलरी ले रहे हैं, बहुत बड़ी पैसा नहीं हो सकता आपके पास। सफल तो तब होंगे जब लाखों रुपया लगा करके आपको क्लिनिक खोलना पड़ेगा, और क्लिनिक खोलने के बाद फिर वही हैंड बिल आपको बांटना पड़ेगा, चौक चौराहे पे होल्डिंग लगाना पड़ेगा, और उसके बाद तब आपके यहाँ लोग आना शुरू करेंगे। और जब लाग-, लोग आना शुरू करेंगे तो जब पेशेंट जब आएंगे तो उनको जब आप इलाज करेंगे तो 10 में से कितने लोगों को आप ठीक कर रहे हैं उसके ऊपर आपका डिपेंड करता है कि आप सफल होंगे या फेल होंगे। रियल तो परीक्षा वहाँ पे होती है सर, और उसके बाद भी आपको 4-5 साल लग जाते हैं क्लिनिक जमाने में। लेकिन directselling रियल में बताना चाहूँगा सर कि 5 साल जो दिल से कर ले, ईमानदारी से कर ले, क्योंकि directselling में समस्या क्या है सर, जब कोई डिग्री लेते हैं तो वहाँ पे सिर्फ पैसे खर्च कर रहे होते हैं। जैसे आज मैं बच्ची को पढ़ा रहा हूँ तो पैसे लगातार मैं खर्च कर रहा हूँ सर, वहाँ से कोई उम्मीद नहीं कर रहा हूँ कि 2 रुपया आएगा। लेकिन directselling को जब ज्वाइन करते हैं लोग तो पहला दिन से चाहते हैं कि पैसा मेरे घर में आ रहा है कि नहीं। फेल का सबसे पहला कदम वही है सर। उन्हें भी दिमाग में ये होना चाहिए कि 5 साल मेरा सिर्फ फैमिली चल जाए बेटर है, बाकी हम अपनी बिजनेस का निर्माण कर रहे हैं।
सर लास्ट में मैं ये चाहता हूँ कि अपनी तरफ से अपनी टीम को और बाकी दर्शकों को कोई मैसेज देना चाहेंगे आप?
सबसे पहले तो जो है सर मैं अपनी पूरी इंटायर पूरी टीम को मैं thanks करना चाहूँगा, क्योंकि जो कुछ भी हूँ सर उन तमाम लोगों की मेहनत की वजह से। बेशक मैं हर कोई के साथ मैं कदम से कदम मिला करके रात दिन एक मेहनत करता हूँ, लेकिन मेहनत तभी वो कारगर हो पाता है जब उनका साथ होता है। और मैं सभी साथियों को सिर्फ यही कहना चाहूँगा कि दिल से करें, ईमानदारी से करें, मेंटर लाइफ में अपना एक ज़रूर बनाएं और मेंटर बना करके पूरी शिद्दत के साथ लग जाएं। उम्र में मेंटर छोटे हैं बड़े हैं उससे कोई मतलब नहीं, लेकिन सिस्टम को जब आप ज्वाइन किए हैं तो पूरे विश्वास आत्मविश्वास के साथ करें। जिद्दी तो बनना पड़ेगा सर, जब तक के जिद्दी नहीं बनेंगे तब तक के सफल नहीं हो सकते हैं।
मेरा तो नेक्स्ट विजन हमारा Amulya Herbs का अगला है क्राउन एम्बेसडर का सर, कि जो जो गोल मैंने सेट किया, मैं पहले गोल सेटिंग नहीं करता था और मुझे भी बिलीव नहीं होता था कि लॉ ऑफ अट्रैक्शन क्या होता है और ये गोल सेटिंग क्या होता है, मेरे दिमाग में ये बात नहीं चलता था। लेकिन जब से मैंने लॉ ऑफ अट्रैक्शन पे बिलीव किया, और कहते हैं ना जब लिख दिए लॉ ऑफ आप अपना गोल सेट, तो रियल में पूरी कायनात आपके साथ खड़ी होती है।
ओके।
तो लॉ ऑफ अट्रैक्शन एक बहुत बड़ी चीज़ है सर, उसके ऊपर बिल्कुल काम करना चाहिए।
तो आपका लक्ष्य जो है नेक्स्ट जो है वो एम्बेसडर डायरेक्टर है।
पहला तो अभी नेक्स्ट है क्राउन एम्बेसडर सर, उसके बाद जो है एडी की प्लानिंग।
अच्छा।
मैं, मैं हमेशा जो है सिस्टम बाय सिस्टम किया हूँ पूरा सर। मेरा पहला लक्ष्य था, क्योंकि हमारे साथ क्या हो रहे थे कि हमारे नीचे के जूनियर्स गोल्ड कर गए, रूबी कर गए और मेरा सिल्वर ही नहीं हो पा रहा था। लेकिन कई बार ऐसे हुए नहीं हो पाया, लेकिन फिर भी जब मैं सिल्वर किया तो नॉन स्टॉपेज किया, गोल्ड किया तो नॉन स्टॉपेज किया। मेरा आप हिस्ट्री उठा करके देख सकते हैं सर।
बिल्कुल।
रूबी किया, स्टार किया तो नॉन स्टॉपेज किया, रूबी किया तो नॉन स्टॉपेज किया, डायरेक्टर किया हूँ तो नॉन स्टॉपेज किया हूँ।
हम्म, बिल्कुल बिल्कुल।
अभी डायमंड की तरफ मैं बढ़ा हूँ तभी तक मेरा नॉन स्टॉपेज है, और अगला मेरा लक्ष्य ये है कि क्राउन जब करूँगा तो वो नॉन स्टॉपेज होगा सर।
तो हम सबकी
इसलिए मैं एक ही शायरी बोलता हूँ हमेशा, मेरा एक शेर रहता है सर कि हो गई है पीर पर्वत सी पिघलनी चाहिए, यहाँ से कोई हिमालय निकलनी चाहिए, हंगामा खड़ा करना मेरा मकसद नहीं है, हमारे अमूल्य परिवार में जितने भाई हैं वो सभी लोग डायमंड लेवल पे आनी चाहिए।
Dharamvir जी, मैं आपका बहुत बहुत धन्यवाद करना चाहता हूँ कि आज आप इतनी दूर से हमारे बीच में आए, और मैं ऐसी उम्मीद करता हूँ कि इस podcast से जो आपने अपने अनुभव शेयर करे उससे बहुत लोगों का लाभ होने वाला है। और जो लोग एक डायरेक्शन ढूंढ रहे हैं उनको किस तरह से इस इंडस्ट्री में सक्सेस मिलेगी वो शायद इस एपिसोड से बहुत कुछ सीखेंगे। सो बहुत बहुत धन्यवाद सर आपका।
बिल्कुल sir, okay, thank you sir.